BIGG Boss 17, चलिए बात करते हैं भाई, जो कल का एपिसोड था नॉमिनेशन स्पेशल, उसमें क्या कुछ हुआ। घर में हुई एक लड़ाई, एक नहीं मैं दो लड़ाई कहूँगी, एक मुनावर और अरुण की भी तो थी, लेकिन वो लड़ाई कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आई। मतलब वो ऐसी लग रही थी ना कि चला चला के लड़ी जा रही है लड़ाई। लेकिन एक जो लड़ाई थी उसमें बात करनी बहुत ज़रूरी है, ईशा, समर्थ और अभिषेक। जिस तरीके से ईशा अभिषेक लड़ते हैं, उस लड़ाई को कहीं से भी अप्रिशिएट तो नहीं किया जा सकता है, बिल्कुल भी अप्रिशिएट नहीं किया जा सकता है। आ, क्योंकि जब ये लड़ते हैं तो ये क्या क्या लेके आते हैं अपने पास्ट का, वो सब कुछ बहुत बहुत बुरा होता है और बिल्कुल भी हमारे कानों को भी सुनने में अच्छा नहीं लग रहा होता है। क्योंकि यार कभी तो आप साथ में थे ना, कभी तो आपने एक अच्छे मोमेंट्स को शेयर किया है, और आज जब आप साथ में नहीं हो तो आप इतना गंदा बोल रहे हो। मतलब जो लेवल है ना लड़ाई का, वो बिल्कुल गिर चुका है, बहुत ज़्यादा नीचे जा चुका है और बिल्कुल भी अप्रिशिएट नहीं किया जा सकता है। अच्छा, ईशा समर्थ लड़ते हैं तो भी समझ में आता है, लेकिन बीच में एंट्री किसकी होती है? समर्थ की। और समर्थ का जो लेवल हो चुका है अभी, जो तर, जिस तरीके से वो आ, कैमरे का आ, वो करके उसके आगे पीछे घूम रहा है, जिस तरीके से वो कंटिन्यू मेंटल है, मेंटल है, मेंटल है, बाप का मेंटल लौंडा। भाई साहब समर्थ, आपको चुप रहने की ज़रूरत है, सीरियसली आपको सलमान सर से एक डांट की ज़रूरत है, क्योंकि जिस तरीके से आप ये जो कंटिन्यू पोकिंग कर रहे हो ना भाई, हमने प्रोमोज में देखा है कि अभिषेक ने हाथ उठा दिया है, अभिषेक हाथ नहीं आपको बल्कि उठा के पटक देता। जिस तरीके का आपका एटीट्यूड है, जिस तरीके से आप उसके कान पे जाके कंटिन्यू बोल रहे हो, सामने से ईशा लड़ रही है और आप पीछे से उसके कान में बोल रहे हो, भाई अगर घुमा के उसने दे दिया ना, कहीं के नहीं रहोगे, है ना, तमाशा बन के रह जाओगे। इतनी गंदी पोकिंग कौन करता है भाई? एक तरफ हम तुम्हारे लिए समझ भी सकते हैं कि चलो तुम हर्ट हो, तुम्हारी तुम्हारी गर्लफ्रेंड है, उसके साथ अभिषेक का कभी रिलेशन रहा है, अभिषेक ने उसके लिए बहुत गंदा गंदा बोला है, ये सारी चीज़ें हम एक्सेप्ट करते हैं। लेकिन ये जो तुम कर रहे हो कंटिन्यू, उसको क्या बोलते हैं? उसको पोकिंग के अलावा और कुछ नहीं बोलते हैं। और अगर इस हफ्ते सलमान सर आपकी क्लास नहीं लगाते हैं तो भाई बहुत बुरा होगा, क्योंकि सलमान सर को इस हफ्ते आपकी क्लास लगानी ही चाहिए।
पिछले हफ़्ते भी आप डरे हुए थे। पिछले हफ़्ते भी आपके दिमाग में इस बात का डर था कि भाई कहीं ऐसा ना हो कि सलमान सर मेरी क्लास लगा दे, लेकिन पिछले हफ़्ते आपको क्लीन चिट मिल गई। अभिषेक को ही सुना दिया गया कि अभिषेक आप आप पोकिंग की बात कर रहे हो, जो बंदा खुद दूसरों को पोक करता है। भाई अभिषेक ने अगर पोकिंग की है तो इस तरीके की नहीं करी है जैसे वो पीछे कान में आके बोल रहा है। इस तरीके की पोकिंग क्या होती है? और एक चीज़ का उसका ट्रॉमा है, वो कह रहा है, वो क्लॉस्ट्रोफोबिक फील कर रहा है। कैसे पता चलता है कि क्लॉस्ट्रोफोबिक वो फील कर रहा है कि नहीं कर रहा है? बिग बॉस की आवाज़ सुन के वो शांत हो गया। मतलब वो शांत नहीं हुआ था, उसकी हाँ उसको गेम की ज़रूरत है, उसको बिग बॉस की ज़रूरत है, उसको इस जगह की वैल्यू है, वो इसलिए चुप हो गया, वो शांत हो गया, वो ट्राई कर रहा था खुद को शांत करने की। मतलब हर बात का तमाशा बना के रखते हो यार तुम लोग। और एक तो सबसे बड़ी दिक्कत इस घर की ये है ना कि इस बार जो ये सीज़न है ना, इस बार इस सीज़न में कोई किसी का सगा नहीं है। कोई किसी का सगा नहीं है। कन्वीनियंस के हिसाब से सारी चीज़ें हो रही हैं। आज आप देख लो कि विकी और अंकिता, विकी और अंकिता को मैं हमेशा प्रेस करती हूँ क्योंकि मुझे ये दोनों काफ़ी पसंद आते हैं। और अंकिता हर बार बोलती है कि मैं दिल की बंदी हूँ, दिल की बंदी हूँ। अंकिता, आज जो आप कर रही थी ना, वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था देख के। आपको अभिषेक के पास जाना चाहिए था, आपको ईशा को रोकना चाहिए था, आपको समर्थ को रोकना चाहिए था। मैं ये मानती हूँ कि आप ये भी साथ साथ कह रही थी कि अभिषेक भी तो कंटिन्यू उसको बोलता है, अभिषेक भी तो उसके बारे में इतना गंदा गंदा बोल चुका है। मैं ये सब मानती हूँ, लेकिन जिस तरीके से समर्थ पोक कर रहा था वो आपको सही लग रहा था? बल्कि मुनावर कह भी रहा है कि समर्थ जो कर रहा है वो बिल्कुल भी सही नहीं है। वो दिख रहा है टेलीविज़न पे बाहर बैठी जनता देख रही है कि वो क्या कर रहा है और वो कितना बुरा दिख रहा होगा। आप अंकिता वहाँ पे एक्सप्लेनेशन दे रही थी कि नहीं नहीं वो ठीक कर रहा है, आ, ये है ही उसी के लायक। नहीं अंकिता, आप जो कर रही थी कल वो बिल्कुल भी, मतलब आप मुझे कल अच्छी नहीं लगी, मैं सच बताऊं। कल मुझे आप बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी, नहीं तो मैं हर जगह आपकी साइड लेने के लिए खड़ी रहती हूँ क्योंकि मुझे आप बहुत पसंद आती हैं, मुझे आप बहुत खूबसूरत लगती हैं, मुझे आपकी बात करने का तरीका बहुत अच्छा लगता है। आप जो हर बार कहती हैं मैं दिल की बंदी हूँ, मैं मानती हूँ कि आप दिल की बंदी हो। और एक बात बताओ अंकिता, ये हर बार सुशांत को लेके आना ज़रूरी है क्या? हम एक्सेप्ट करते हैं कि आपका एक अच्छा रिलेशन रहा है, आपने सात साल उसके साथ टाइम स्पेंड किया है, आप उसके बारे में बात करती हो, हमें अच्छा लगता है, लेकिन हर बात में सुशांत को लेके आना ज़रूरी है क्या? मतलब कल आप कह रही हो कि हाँ वो क्लास्ट्रोफे क्लास्ट्रोफोबिक सुशांत भी था, कंपैरिजन कहाँ से होता है अंकिता, कहाँ से कंपैरिजन होता है?
बहुत बहुत बुरा था। हर बात पे सुशांत को नहीं लाना चाहिए। जो बंदा इस दुनिया में नहीं है उसकी बातें ठीक है, आप अच्छे वे में कभी कर रहे हो तो ठीक है। ये ये नेशनल टेलीविज़न पे जो आप बोल रहे हो और आपको लग रहा है कि हर बार आप सुशांत को लेके आ रहे हो, आपको सिंपैथी मिलेगी इस बात से। मुझे कल अंकिता का ये जो सुशांत का नाम लिया उन्होंने, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। वो बाकी बातें करती हैं मुझे ठीक लगता है, लेकिन ये क्या बात है भाई, तुम हर बात पे सुशांत को लेके आते हो जो बंदा है ही नहीं उस दुनिया में। बंद करो अंकिता, है ना। अब ऐसा लगता है कि आप क्या कर रहे हो, आप क्या सीरियसली उसको मिस करते हो इसलिए ऐसा कर रहे हो, या फिर कुछ और ही है, या फिर कोई गेम प्लान है ये। बंद करो, है ना। कल अंकिता और विकी की एक लड़ाई हुई, उस लड़ाई को हम सीरियसली यही मानते हैं कि हस्बैंड वाइफ की नोक झोंक वाली लड़ाई थी, जहाँ पे ईशा कुछ चीज़ें एक्सरसाइज कर रही थी। अंकिता ने अपनी बताने की कोशिश की कि भाई मैं बारह तेरह चौदह किलोमीटर चली जाती हूँ, जो कि अगर हम देखने जाएँ तो थोड़ा सा हमें इम्पॉसिबल सा लगता है कि बारह तेरह मीटर किलोमीटर, भाई ये तो काफ़ी लंबा होता, काफ़ी काफ़ी लंबा होता है। लेकिन अंकिता ऐसा कह रही थी तो चलो हम एक बार को मानते भी हैं। विकी वही मस्ती कर रहा था, वो लिटरली मस्ती कर रहा था और हमें दिखता है कि वो मस्ती करता है। अंकिता को उस बात पे भी गुस्सा आ गया और गुस्सा तो आया उसने जिस तरीके से वो अच्छा, हम अगर पिलो फाइट की बात करें तो अंकिता प्यार से नहीं कर रही थी, वो बिल्कुल भी वो गुस्से में थी, लिटरली वो गुस्से में थी। लेकिन विकी हर टाइम उसको ले रहा था, अच्छे से ले रहा था कि चलो ठीक है अभी ये चिढ़ी हुई है, तो हम भी मानते हैं कि चलो वो चिढ़ी हुई थी। अच्छा, अंकिता ये भी वर्ड यूज़ करती हैं कि बाहर हमें साथ में रहना है कि नहीं रहना है, बाहर मैं जाके तेरे से अलग हो जाऊंगी। अगर यही बात विकी करे तो हम पहले आ जाते हैं, खड़े हो जाते हैं कि विकी तू तो तूने तो गलत किया, विकी हमेशा ये क्यों बोलता है। लेकिन अगर अंकिता ये सारी चीज़ें बोलती हैं तो कैसा लगता है सुनने में, तो भी तो बुरा लगता है ना। और अंकिता आप ये बार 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 बोल रही हो तो वो थोड़ा सा बड़ी समझने वाली बात है कि आप ये क्यों बोल रही हो। ठीक है, मस्ती मजाक अपनी जगह है, लेकिन यार रिलेशनशिप को बार बार ऐसे अगर आप करोगे कि आ, कहीं हमारा ही डाइवोर्स केस ना चलने लग जाए, मैं तेरे को छोड़ दूंगी, हम अलग हो जाएंगे, ये सब तो थोड़ा सा मेरे को ऐसा लगता है समझने वाली बात है। हालांकि चलो ये आप लोग के हस्बैंड वाइफ का रिलेशन है, मैं फिर यही कहूँगी कि आपके हस्बैंड वाइफ का रिलेशन है, आप इसमें जो मर्जी आए, जिसको जो, जो कहना चाहो वो कह सकते हो। लेकिन थोड़ा सा अजीब सा लगता है क्योंकि अगर यही सेम बात विकी कहता है तो हम आ जाते हैं कहने के लिए कि भाई विकी ये कैसे बोल रहा है, विकी अंकिता के साथ गलत ट्रीटमेंट कर रहा है। तो अंकिता को भी विकी के साथ वैसा ट्रीटमेंट तो नहीं करना चाहिए, चाहे वो मस्ती मजाक में ही क्यों ना हो।
तो ये वाली बात है। बाकी मुझे कल अंकिता का टेक बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, जिस तरीके से वो अभिषेक के अगेंस्ट में ही खड़ी थी। भाई एक तो इन लोग की ना कोई दोस्ती कोई यारी नहीं है। ईशा आपकी कब से सगी हो गई अंकिता? ईशा आपको इतनी सगी लगने लग गई है ना, उसने आपको कैप्टेंसी में चांस दिया ना उसने आ, आ, वो जब नॉमिनेशन था तब आपको चांस दिया, आपको इतनी सगी लग रही है ईशा। ईशा किसी की भी नहीं है। जिस तरीके से ईशा ने अपना गेम खेला है डे वन से, पहले वो आपकी दोस्त हुआ करती थी, उसके बाद वो ऐश्वर्या की दोस्त बनी, फिर वो मनारा की दोस्त बनी, फिर वो आपकी दोस्त बनी, फिर वो मनारा की दोस्त बनी। तो ईशा किसी की भी नहीं है, है ना। शायद आपको समझ में नहीं आ रहा, आपको लग रहा है कि नहीं नहीं आज ईशा आपके साथ है तो बस ईशा आपके साथ ही रहेगी। अभिषेक मैं मानती हूँ कि गलतियाँ करता है, अभिषेक सबसे लड़ लेता है, भिड़ लेता है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो दिल का बंदा नहीं है। जिस तरीके से वो कल रोया ना, विकी भाई ये मेरे उस टाइम की बात कर रहे हैं जिससे मैं गुजर के आया हूँ, भाई मुझे तो बड़ा बुरा फील हुआ, मुझे लिटरली बहुत बुरा फील हुआ अभिषेक के लिए कि यार किसी के भी आ, और आ, समर्थ आप बता रहे थे डॉक्टर्स के नाम की, उसके डॉक्टर का नाम मैं बता देता हूँ, पर्ची बता देता हूँ, चंडीगढ़ में ये वो, जो आप ये सारी बातें कर रहे थे, आपको पता है ना कि वो किस सिचुएशन से गुजर के आया है, उसके बावजूद आप ये कर रहे थे। मतलब किसी के मेंटल हेल्थ के साथ खेलना इतना इजी है इस घर में, और बिग बॉस भी एक शब्द नहीं बोल रहे हैं। और अभी सलमान सर आएंगे तो अभिषेक के ही क्लास लगाएंगे कि अभिषेक आप पोकिंग करते हो तो आपको वही टेस्ट मिल रहा है। गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है भाई। मुझे कल का एपिसोड देख के मुझे अभिषेक के लिए बहुत बुरा फील हुआ कि जिस तरीके से ये ईशा समर्थ दोनों एक साथ हो के गुट बना के लड़ते हैं। अच्छा, मैंने एक चीज़ ये भी नोट की है कि ईशा ना थोड़े प्रेशर में भी लड़ती है। मुझे ऐसा लगता है कि क्योंकि समर्थ उससे लड़ रहा होता है कंटिन्यू, अगर वो अभिषेक से नहीं लड़ती है तो, तो वो सोचती है कि समर्थ को खुश करने के लिए मैं अभिषेक से लड़ ले, लड़ लेती हूँ। अभी अब समर्थ चला जाए ना तो ईशा बिल्कुल शांत हो जाएगी और वो अभिषेक के पास जाके बैठेगी, बातें करेगी। इतनी गंदी वाली लड़ाई पहले नहीं हुआ करती थी जब समर्थ यहाँ पे नहीं था तो। तो मुझे ये भी लगता है थोड़ा सा। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली जो कि बिल्कुल भी अप्रिशिएट किया करने वाली नहीं थी। अच्छा, मनारा की बात कर लेते हैं। मनारा के पास मुनावर के अलावा कोई टॉपिक ही नहीं है। मनारा आप कर क्या रही हो शो के अंदर? मुनावर अगर आयशा नहीं आती तो अब तक मेरे से पैचअप कर लेता, अब तक मेरे पास आ जाता, मेरे से अच्छा बन जाता, लेकिन अब वो आ गई है तो अब वो मेरे पास नहीं आएगा क्योंकि कहीं वो उसके पत्ते ना खोल दे। मतलब अगर आपका खुद का गेम है मनारा तो आप अपने गेम पे बढ़ो ना आगे, आपको क्यों मुनावर चाहिए? इतने टाइम तक था ना वो आपके साथ, लेकिन अब अगर वो नहीं है तो फिर आप बैक बिचिंग ही करती रहो, क्योंकि आप इसके अलावा और कुछ भी नहीं कर रही हो। बस मुनावर मुनावर मुनावर, ये मुनावर वो मुनावर, ऐसा मुनावर वैसा।
वो आगे बढ़ चुका है, वो अपना गेम खेल रहा है। और वो भी गेम जो खेल रहा है मुनावर ना, वो मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि ओवर कर रहा है। क्योंकि देखो आप, पिछले सात आठ हफ़्ते मुनावर की जो गेम थी, वो बिल्कुल सिंपल सी थी, इजी, टेक it easy जो कहते हैं, वो वाली गेम थी उसकी। बिल्कुल वो शांति से बैठा हुआ था, घर में जो चीज़ें होती थी, बिग बॉस भी उसके सपोर्ट में थे। बिग बॉस हर जगह उसकी वो शायरियाँ सुनाने लग जाते थे, कवालियाँ कराने लग जाते थे, तो वो भी एकदम अच्छे मोड में था। बिग बॉस उसको कन्फेशन रूम में बुलाते थे। बिल्कुल शांत मुनावर हमें देखने को मिला। फिर उसके बाद से आयशा की एंट्री होती है। अब वो जो थका हारा सा मुनावर था वो वो भी हमें देखने को मिला। लेकिन अब जो मुनावर देखने को मिल रहा है, जो हर बात पे लड़ रहा है, जो हर बात पे अपना ओपिनियन रख रहा है, ये मुनावर तो हमने नहीं देखा था। और ये मुनावर थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है कि मुनावर ये सारी चीज़ें क्यों, मतलब अरुण से कल तुम क्यों लड़ रहे थे मुनावर? मुझे वो लड़ना समझ में नहीं आया कि तुमको कोई नहीं मिला तो अरुण मिला लड़ने के लिए। जबकि मुझे लगता है कि वहाँ अगर अरुण कुछ कह भी रहा था तो मुनावर आपको चुप हो जाना चाहिए था, है ना? जैसे आप हर बार चुप हो जाते हो। लेकिन नहीं, जो कल आप जो कंटिन्यू और उसके पीछे पीछे जाके लड़ रहे हो, वो मुझे थोड़ा सा अजीब लगा कि मुनावर ऐसा तो नहीं है, तो फिर ऐसा कर क्यों रहा है। तो बस वही बात है कि सलमान सर ने समझाया है, घर के अंदर उस दिन लोग आए थे, कृष्णा अभिषेक आए थे, वो डीजे वाला आया था, सबने भाई मुनावर की तारीफ करी है, तो मुनावर को लग रहा है कि अब मेरा गेम ये है। अच्छा, मुनावर ने कल आयशा को ये भी बोला कि आयशा देख, अब हम एज अ फ्रेंड भी नहीं रहेंगे, तो एज अ को कंटेस्टेंट अगर चाहती है तो हम रह लेंगे, और को को कंटेस्टेंट के तौर पे अगर हम फ्रेंड बनते हैं तो हम उस तरीके से रह लेंगे, बाकी सारी बातें भूल जा। भाई वो लड़की तुम्हारे भरोसे ही तो आई हुई है मुनावर, वो कैसे भूल जाएगी? वो तो सोच रही है कि अब अगर मुनावर छोड़ देगा तो मेरा गेम ही क्या है फिर। और वाकई में जैसे ही मुनावर ने हाथ पकड़ हाथ छोड़ा, वो आ, आ गई मुनावर के ही पास। अब वो मुनावर की ही साइड बैठी हुई है, आप देखो तो। अच्छा, घर के अंदर ये भी कल बात थी कि आयशा ने मुनावर को नॉमिनेट क्यों नहीं किया, और ये मुद्दा मनारा चोपड़ा ने उठाया था कि भैया मेरे साथ अगर ये सारी चीज़ें होती तो मैं तो सबसे पहले उस बंदे को नॉमिनेट करती। हाँ, मैं ये चाहती कि वो एलिमिनेट ना हो, लेकिन मैं नॉमिनेट करती। मनारा, आप और आयशा इसीलिए तो अलग है ना। आयशा ये ज़रूर कहती है कि उसको मुनावर से प्रॉब्लम है, लेकिन उसकी आंखों में वो दिखता नहीं है प्रॉब्लम, उसकी आंखों में कुछ और ही दिखता है, तो वो नहीं करेगी, वो मुनावर को नॉमिनेट नहीं करेगी। और उसने आउरा को नॉमिनेट किया, मुझे लगता है कि ठीक किया, लेकिन उसने जो रीज़न दिया वो मुझे थोड़ा सा अजीब सा लगा। उसको रीज़न यही बोलना चाहिए था कि भाई ये जिस तरीके से कंबल इसने मेरे मुंह पे मारा है वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया है। और आउरा को देख लो जरा, आयशा का फ्रेंड इसलिए अभिषेक को नॉमिनेट कर दिया है। और बिग बॉस को भी देखो, बिग बॉस हर बार तो आप इम्यूनिटी देते हो ना कैप्टन को, इस बार इम्यूनिटी क्यों नहीं दी? क्योंकि इस बार औरा को निकालना है तो इसलिए आपने इम्यूनिटी ही नहीं दी।
तो इस तरीके से भाई बिग बॉस भी अपना जो गेम खेल रहे हैं ना षड्यंत्र वाला, वो खेल ही रहे हैं कंटिन्यू। कभी इम्यूनिटी दे देते हैं, कभी नहीं देते हैं। तो ये वाली चीज़ है। मतलब कोई अगर आप बिग बॉस का फिक्स गेम पढ़ना चाहो, समझना चाहो तो कोई फिक्स गेम नहीं है, क्योंकि बिग बॉस सिचुएशन के हिसाब से चलते हैं। उनको जब जिसको बाहर निकालना होता है उसको बाहर निकाल देते हैं, जब जिसको इम्यूनिटी देनी होती है उसको इम्यूनिटी दे देते हैं, जब जिसको कन्फेशन रूम में बुला के बूस्ट करना होता है वो बूस्ट कर देते हैं। तो मतलब इनकी खुद की भी अपनी पर्सनल पसंद चॉइसेस हैं और वो बड़ी क्लियर नज़र आती हैं। अनुराग घर के बाहर आ चुका है। अनुराग के लिए बहुत बुरा लगा भाई जिस तरीके से अनुराग का एविक्शन हुआ। और अनुराग के इंटरव्यूज़ अगर आपने सबने देखे हो, कल रात को मैंने उसका इंटरव्यू देखा था एक चैनल पे, भाई मुझे तो बड़ा बुरा लगा सुन के जिस तरीके की वो बातें बता रहा था कि उसको शेम ऑफ वॉक कराई गई है। मतलब बिग बॉस क्या कर रहे हो, और उसको टेलीकास्ट भी नहीं किया गया है। तो एक बंदा जो कि आपके अगेंस्ट में खड़ा हो गया था, आपके घर के, आपके घर में वो अगर आ रहा है तो आप उसको शेम ऑफ वॉक कराओगे, और आपको टेलीकास्ट भी करना चाहिए था। अगर आपने ये सारी चीज़ें कराई भी थी, आपको टेलीकास्ट करना चाहिए था, लेकिन मे बी आपने टेलीकास्ट नहीं किया क्योंकि आपको लगा होगा कि भाई फिर तो बाहर कुछ और ही हंगामा शुरू हो जाएगा। तो अनुराग की भी जर्नी मुझे नहीं लगता कि उसने बहुत सारी चीज़ें, वो खुद कह रहा था कि मैं इस इंटरव्यू में अगर 20 मिनट की ये इंटरव्यू है, 30 मिनट की इंटरव्यू है, तो मैं यहाँ सारी बातें बता रहा हूँ, तो आप सबको लगता है कि मैंने 3 महीने में कोई बात नहीं बताई होगी। तो it means कि अनुराग ने बहुत सारी बातें बातें बताई हैं, लेकिन मेकर्स ने हर बात को एडिट किया है। और जिस तरीके से भाई उसके साथ ट्रीटमेंट हुआ है डे वन से लेके और जब तक वो रहा है इस शो में, बहुत गंदा वाला ट्रीटमेंट हुआ है। कुछ लोग होते हैं यार जिसको लोग नहीं पसंद करते और मुझे लगता है कि अनुराग उनमें से था जिसको बिग बॉस डे वन से ही नहीं पसंद कर रहे थे। और मुझे ये भी थोड़ा सा अजीब सा लगता है कि अगर आपको अनुराग पसंद ही नहीं था, आप उसको निकाल देते ना बाहर, आपने क्यों रखा हुआ था, उसकी बेइज्जतियाँ, बेइज्जतियों पे बेइज्जतियाँ करी हैं, है ना। तो वो बंदा आपके अगेंस्ट क्यों नहीं जाएगा, ये वाली बात मुझे समझ में आई। तो ये रहा मेरे हिसाब से कल के एपिसोड का रिव्यू। भाई साहब मुझे अभिषेक के लिए बहुत बुरा लगा और समर्थ के ऊपर बड़ा गंदा वाला अजीब सा फील हो रहा है कि अगर सलमान सर इस बार क्लास नहीं लगाते तो भाई आप लोग बिग बॉस कर क्या रहे हो और सलमान सर आप क्या कर रहे हो, कौन सा एपिसोड आप देख रहे हो कि हमें बुरा लग रहा है लेकिन आपको अभिषेक गलत दिखता है। तो आपको एटलीस्ट इस बार तो समझना ही चाहिए कि अभिषेक के साथ जो भी हो रहा है उसको हर बात पे ऐसे पकड़ लेना मुझे नहीं लगता। जिस तरीके से उसकी हर बार बैशिंग की जाती है वो बंदा फिर भी चुपचाप सुन के लेता है, सह के लेता है। इसका ये मतलब नहीं है कि आप लोग हर बार उसी की बैंड बजाओ, है ना। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप अपना ओपिनियन रखना जो भी आपको कहना है। और नॉमिनेशंस आप सबको पता है कि आयशा आउरा ने आयशा को किया, आयशा ने आउरा को किया, फिर आउरा आया, आउरा ने अभिषेक को कर दिया, और फिर समर्थ आया, समर्थ ने मुनावर को कर दिया कि इसका कोई गेम प्लान, इसका कोई गेम नहीं है, स्ट्रेट लाइन थी जो कि अब नीचे जा चुकी है।
मुनावर ने आए मुनावर आए, अभिषेक अरुण को कर दिया उन्होंने और अरुण ने आके बंद ही कर दिया। अरुण ने इसलिए बंद कर दिया क्योंकि भैया अरुण को आगे का भी तो देखना है। अब वो विकी भैया की टीम में चले गए और विकी भैया मैनिपुलेटर तो बड़े अच्छे हैं, ये सब हम सबको दिखता है। क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने मैनिपुलेट करके बोला अरुण को, अरुण भाई तूने क्या काम किया है, मतलब तूने तो आज दिल जीत लिया, ऐसा वाला कुछ बोल दिया और अरुण खुश हो गए कि चलो भाई विकी भैया खुश हैं भाई। तो इस तरीके की चीज़ें हैं और बाकी आप लिखिएगा आपको क्या कुछ है कहना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।